नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। Kashmir में बीते कई दिनों से हम बुलडोज़र और बुलडोज़र से जुड़े हुए एविक्शंस को देख रहे हैं, जिसमें वहाँ की जो जनता है वो बड़ी संख्या में निकलकर सड़कों पर आई है कि ये एविक्शंस उनकी रोजी रोटी पर बड़ा हमला कर रहे हैं। इन एविक्शंस के खिलाफ में हमने ये भी देखा कि वहाँ के जितने भी प्र, प्रमुख पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, चाहे वो आ, मुफ्ती की पार्टी हो, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या फिर CPIM हो, इन सब ने जो है इन एविक्शंस की मुखालफत की है और ये भी कहा है कि ये जो हिस्ट्री है J&K की उसको रिप्रेजेंट नहीं करता, उसके साथ मेल नहीं खाता इस तरीके का एविक्शन। तो इन्हीं सारे इश्यूज़ पर बात करने के लिए आज है हमारे साथ यूसुफ़ तारिगामी साहब। इनसे हम जानेंगे, समझेंगे कि Kashmir की राजनीति के बारे में, वहाँ जो चल रहे एविक्शंस हैं उसके बारे में। तो तारिगामी साहब, मेरा सवाल आपसे पहला यही है, मतलब बुलडोज़र जब इस देश में चलना शुरू हुआ तो कुछ एक सेक्शन में ना बड़ी हम कहें खुशी हुई, अरे ये तो मुसलमानों के घर तोड़े जा रहे हैं, ये देखो ये घुसपैठियों के घर तोड़े जा रहे हैं। दिल्ली में जब ये चलना शुरू हुआ तो हमने ये देखा कि आमतौर पे उनके घर तोड़े गए जो आ, जो कहीं से आए थे अपनी रोजी रोटी की तलाश में, फिर उन्होंने कहीं झुग्गी बनाई, कहीं कुछ बनाया और इस तरीके से तोड़ना शुरू हुआ। जहांगीरपुरी की हमने घटना देखी, वहाँ पे एक पोलराइजेशन की कोशिश हुई जिसके तहत जो है घर तोड़ने और दुकानें तोड़ने की बात हुई। जब हम Kashmir की बात करते हैं तो ये एविक्शंस जो हैं उनका नेचर किस तरीके का है?
आ, नहीं, जहाँ तक बुलडोज़र का सवाल है, ये पार्ट है, हिस्सा है इंटीग्रेशन प्रोसेस का, जिसका दावा है संघ परिवार का, बीजेपी का, बहुत पहले से रहा है।
हम्म
तो अगर कोई जश्न भी बनाए उनकी सफ़ों में, बड़ी बात नहीं, कुछ अजीब नहीं है।
हम्म
और जहाँ तक Kashmir में, सिर्फ Kashmir तक ही महदूद नहीं है ये ये कम्युनिटी का ही सवाल नहीं है, बल्कि जम्मू में भी ऐसा हुआ, हो रहा है।
हम्म
जो अभी पाँच अगस्त को हुआ, वो हुआ क्या? तीन सौ सत्तर का खात्मा हुआ, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का हिस्सा रहा। वो कहीं से it has emerged out of the discussion, debate of those veteran leaders जो फ्रीडम स्ट्रगल से आए थे, right from Pandit Jawaharlal Nehru to many more, Sardar Patel, Maulana Azad, Rajendra Prasad, Hasrat Mohani, many more people.
तो उनके डिबेट के ज़रिए ही देश को एक डायरेक्शन मिली कॉन्स्टिट्यूशन की शक्ल में, और जो जम्मू Kashmir का एक यूनिक सिचुएशन में रिश्ता बना पाकिस्तान के दबाव के बावजूद, नाराज़गी के बावजूद, जम्मू Kashmir के लोगों ने मज़हब के को आधार नहीं बनाया अपनी रिलेशनशिप का, सेकुलर वैल्यूज़ को बनाया, और उन्हें यकीन मिला था कि आपके यूनिकनेस को प्रोटेक्ट किया जाएगा और आपके जो और रहन सहन के हुकूक हैं उनको भी दिफा किया जाएगा। इस वादे पर रिश्ता बना और पाँच अगस्त को उसी को पर आँच आई। उस वक्त ये भी कहा गया, जो होम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने कहा ये ज़रूरी था। वो इसलिए क्यों ज़रूरी था अपार्ट फ्रॉम अदर रीजंस, क्या यहाँ इन्वेस्टमेंट का सवाल है, तरक्की रुकी है और तरक्की जब रुकी है तो हमारी ज़िम्मेदारी है जम्मू Kashmir को तरक्की के एजेंडे में लाना, और इसमें लाने के लिए ज़रूरी है कि बाहर वाले वहाँ जाकर ज़मीन खरीदें, तब जाकर वो इन्वेस्ट कर लेंगे, तब जाकर तरक्की होगी। तो हमारा एक सवाल था, ये नज़दीक है हिमाचल प्रदेश की एक और हिली एरिया जहाँ प्रोटेक्शन है तीन सौ इकहत्तर के क्लास के ज़रिए कि बाहर से अगर कोई जाए वहाँ ज़मीन नहीं खरीद सकता।
हम्म हम्म हम्म
अगर इतनी ही ज़रूरी है तरक्की के लिए कि बाहर वाले आ जाए, बाहर वाले यानी बाकी रियासतों से, तो ये डिस्क्रिमिनेशन हिमाचल के साथ क्यों?
हम्म हम्म
वहाँ पर भी एक दीवार है ना तीन सौ इकहत्तर की। और भी हमारे मुल्क में इलाके हैं, नॉर्थ ईस्ट में है, बाकी जगहों पर जहाँ अभी भी बंदिशें हैं।
हम्म
बहरहाल ज़मीन का सवाल उसी पर आ जाएंगे। जहाँ वहाँ तीन सौ सत्तर का वो ख़त्म हो गया, वहाँ एक और चीज़ रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के नाम पर जम्मू Kashmir को तोड़ फोड़ किया गया, एक हिस्टोरिक स्टेट को। और ये भी मैं बताना चाहूँगा, एक हिस्टोरिक स्टेट ने, महाराजा हरि सिंह ने जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर दस्तखत किए, वो उस स्टेट की हैसियत से, सरबराह की हैसियत से जिसमें लद्दाख भी शामिल है।
हम्म
ये आने वाले वक्त में इसके इम्प्लीकेशन ज़ाहिर होंगे, कितना नुकसान हुआ जो हमारे देश की पोजीशन है। लेकिन किया तकसीम और पूछे भी ना, जम्मू को भी नहीं पूछा, लद्दाख को भी नहीं पूछा, हमें भी Kashmir में भी नहीं पूछा। और उसी में जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट बनाया, उसमें लिखा गया कि एक साल के बाद हक होगा सरकार को, केंद्रीय सरकार को, यूनियन टेरिटरी को, वो और कानून में तब्दीली लाए। अब और कानून में तब्दीली लाने का मतलब क्या है? हमें उस तीन सौ सत्तर की पोजीशन से ये अधिकार मिला था कि हम लैंड रिफॉर्म्स में इनिशिएटिव ले लें, जो हमने लिया, और हमने लैंड को डिस्ट्रीब्यूट किया टेनेंट्स में, काश्तकारों में, और कोई मुआवजा नहीं देना पड़ा उनको, न मुआवजा मिला लैंडलॉर्ड्स को। पहली बार बंगाल में लैंड रिफॉर्म्स हो गए, पूरे मुल्क में, केरला में हो गए, और जगहों पर हुए नहीं तब तक, लेकिन Kashmir नहीं, Kashmir में सबसे पहले हुए, बंगाल में भी लेट हो गए लेफ्ट गवर्नमेंट्स ने, केरला ने भी जो इनिशिएटिव ले लिया, ये जो बाकी रियासतों में एट the earliest, लेकिन उन्हें जम्मू Kashmir के बाद लिया।
पंजाब में हुए।
हमने कैसे लिया? क्योंकि तीन सौ सत्तर हमारा अधिकार देता था। यहाँ बाकी जगहों पर फंडामेंटल राइट था प्रॉपर्टी का, जम्मू Kashmir में वो राइट नहीं माना था हमने फंडामेंटल कि प्रॉपर्टी बनाने का, जायदाद रखने का, क्योंकि जायदाद तो फिर लैंडलॉर्ड जाता सुप्रीम कोर्ट में कि मेरी जायदाद को मुझसे लिया जाए और बगैर मुआवजे के लिया जाए तो हम पिट जाते।
हम्म
हमारे पास ये नहीं था, इसीलिए हमने जागीरदार को कहा आपने अच्छी फसल ले ली आज तक, आप आराम कीजिएगा और रहन सहन के लिए थोड़ी सी ज़मीन भी रख सकते हैं आप, लेकिन बाकी ज़मीन जो भी है वो काश्तकार को होनी चाहिए। That is why the character of land reforms, जो किरदार रहा है जम्मू Kashmir के लैंड रिफॉर्म्स का, not only it was the first but also it was qualitatively new one, एक नयापन था इसमें, और ये खटकता रहा ख़ास तौर पर संघ परिवार को, आर एस एस को। उन्होंने एजिटेशन भी चलाई जम्मू में उस वक्त। बहरहाल, लेकिन आज मौका मिला रीऑर्गेनाइजेशन के एक्ट के नाम पर, उन्होंने तकसीम किया, डाउन साइज किया हिस्टोरिक स्टेट को, और उसके अलावा उन्होंने अधिकार दिया एक साल के बाद कानून को। और एक साल के बाद क्या हुआ? हमारे में से कई लोगों ने चैलेंज किया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ये जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स हैं उनकी परवाह नहीं, बल्कि एक साल दो हज़ार बीस में उन्होंने जो डेवलपमेंट एक्ट है लैंड के मुतलिक, उसमें तरमीम की।
हम्म
तरमीम क्या की, जो आप बाहर वाले यानी स्टेट से जो पहले स्टेट सब्जेक्ट्स हुआ करते थे वही खरीद सकते थे, ज़मीन को, और अब ये अधिकार मिला कि बाहर वाला बाहर वाला कोई बिहार का आ, वो जो बेचारा मजदूर नहीं, वो तो बिहार में झोंपड़ी नहीं बना सकता, वो तो यूपी में नहीं बना सकता, तो Kashmir में आकर महल कैसे बनाएगा?
हम्म हम्म
वो तो महल बनाने वाले हैं ना, इनके जो दाएं बाएं लोग हैं, बड़े लोग हैं, उनकी नज़र है वहाँ वहाँ टूरिज्म पर। अभी गुलमर्ग का नाम सुना होगा, अभी आपने ये पहलगाम का भी नाम, सोनमर्ग का नाम सुना होगा, और अभी आपने सुना एक और चीज़ इन्होंने तब्दीली लाई है, ये जो इस एक्ट में तब्दीली के साथ साथ वो तब्दीली ये है कि अभी लीज़ का भी, उसमें भी लीज़ रूल्स है, उनमें भी तर, तरमीम लाई। चालीस साल का लीज़ है, किसी ने लिया है लीज़, ज़मीन का टुकड़ा लिया है, कुछ होटल बनाया है, कुछ बनाया है इन जगहों पर, तो आप ख़त्म चालीस साल, और चालीस साल के बाद ख़त्म, वो कहते हैं हमें एक्सटेंड कर लीजिए, ये नई रेट जो आप मुकर्रर कर लेंगे उसके मुताबिक दे दीजिए। नहीं, वो कहते हैं हम ऑक्शन कर लेंगे, और ऑक्शन क्या होगा, आप पूरी पूरे लोग आएंगे और पिट गया वो कश्मीरी, पिट गया ना, डिप्राइव हो गया ना।
पूरी दुनिया दुनिया को पता है। हम्म
वो कहता है यार हमें कम से कम एक एक कुछ तो हिस्सा हमारे लिए भी रखो, हम कहाँ जाएंगे, हमारे होटल में हमारी पूंजी जो भी है वो सरमाया लगाया है इसी में, तो चालीस साल के हमें मिलेगा क्या?
हम्म
तो हमें तो बोरी बिस्तरा गोल करना होगा, जाएंगे कहाँ? हमें कम से कम ये अधिकार दे दो, जो भी आप रेट्स मुकर्रर कर लेंगे, जो भी आप शराइत रख लेंगे उसके मुताबिक ही होगा, लेकिन प्रेफरेंस जम्मू वालों को दे दीजिए, Kashmir वालों को दे दीजिए। वो भी नहीं, ये भी उन्होंने आज शुरू किया। और इसके साथ ही जहाँ तक ये ज़मीन का सवाल है, जो लैंड रिफॉर्म्स के मुतल्लिक हमारे कानून थे, पहले डिप्टी कमिश्नर ज़मीन खरोख फरोख्त करना वगैरह करना, अलाट करना, अब तहसीलदार को, अब तहसीलदार दे सकता है जल्दी जल्दी किसको देना है, कहाँ से आएगा, किधर आएगा।
हम्म
वो स्टेट सब्जेक्ट जो सर्टिफिकेट होनी चाहिए थी पहले, वो भी नहीं है अब अब डोमिसाइल सर्टिफिकेट है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट के मुताबिक कोई भी आप कुछ सालों के बाद वहाँ का शहरी बन सकता है, ज़मीन खरीद सकता है। ये दरअसल ये जो आम लोगों में ये एहसास है कि खटकता है उनको वो फैसला, उसको रिवर्स करने की बातें हैं। आज आप पुराने जागीरदार नहीं आएंगे, आप बड़े लोग हैं, उनका नाम कारपोरेट है, वो सूट बूट पहनकर आते हैं और उनकी नज़र है Kashmir के बागात पर भी, उनकी नज़र है वहाँ के ये जो टूरिज़्म इंडस्ट्री पर भी। इस चीज़ को वाइडर पर्सपेक्टिव में देखा जाना चाहिए। वहाँ की इकनॉमी को भी कंट्रोल करना है, वहाँ की इकनॉमी को भी, ज़मीन को भी आ, के रास्ता हमवार करना है ताकि पूंजीपति बड़े बड़े सरमायादार वो आ जाए, वो अपना कारोबार कर लें।
अगर Kashmir के हवाले से हम बात करें तो Kashmir में हमने ये देखा कि इलेक्शंस अभी तक जो है आ, उनकी कोई <clears throat> हम कहें सुगबुगाहट नहीं है। तीन साल के लगभग होने आए। दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा इलेक्शंस जरूर हुए, लेकिन असेंबली इलेक्शंस की कोई बात नहीं है। आप लोग कैसे देख रहे हैं इस पूरे?
नहीं, क्या देख लेंगे, दो हज़ार अठारह तक असेंबली थी और असेंबली पहले सस्पेंडेड एनिमेशन में थी। सस्पेंडेड एनिमेशन का मतलब है एक्सप्लोर करना पॉसिबिलिटीज़ ताकि फिर से सरकार बने। फिर यकायक इन्होंने सस्पेंशन से का वो चैप्टर ख़त्म किया, डिसॉल्व ही किया। अब देख लीजिए इरादे क्या थे। इरादे थे उन्नीस को, जो पाँच अगस्त को करना था, ये वहाँ असेंबली से पूछकर डिवीजन करना था। कॉन्स्टिट्यूशनल कायदा है, ज़ाबिता है, रेफर करना है वहाँ के डिबेट के लिए, डिस्कशन के लिए, आरा के लिए। असेंबली ही भंग कर दी। वजह ये थी, एक तो ये, और दूसरा दो हज़ार अठारह में असेंबली बनी और इन लोगों का कहना है कि हम इंटीग्रेट कर रहे हैं जम्मू Kashmir को। ये इंटीग्रेट कर लेंगे यू ए पी ए से, पी एस ए में, पी एस ए से, सेडिशन लॉज से। ये अब एक ही चीज़ बची थी, वो है बुलडोज़र। तो उन्होंने कहा यहाँ तो बुलडोज़र बाबा चल रहा है, भला जम्मू Kashmir के लोगों पर एहसान न किया जाए बुलडोज़र चलाकर, फिर कब कर लें? बुलडोज़र भी इनकी निशानी है। ये दोहराते हैं कि तीन सौ सत्तर हमारे एजेंडे में था, इसलिए किया। तो अब तो शायद बुलडोज़र भी इनके एजेंडे पर है, वो तो पूरे देश में चलना है, तो आप जम्मू Kashmir में भी चलेगा, चला भी। कहने का ये मतलब है आज भी हम हैरान हैं। ये कहते हैं कि हमने पंचायत चुनाव भी किए, लोकल बॉडीज़ भी चुनाव किए, ठीक, अमन है। और अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, जब उनसे पूछा गया था जम्मू Kashmir के इलेक्शन के बारे में, उन्होंने कहा कि डीलिमिटेशन का प्रोसेस भी मुकम्मल है और इलेक्टोरल जो रिवीजन का प्रोसेस है वो भी मुकम्मल है। होम मिनिस्टर कहता है लॉ एंड ऑर्डर भी बहुत बढ़िया है। फिर उन्होंने कहा वेदर का सवाल है। अब वेदर भी ठीक है, लेकिन ये मालूम नहीं कौन सा वेदर, पॉलिटिकल वेदर सूट कर ले सरकार को, और वो तो नजूमी ही बता सकते हैं ना, वो वेदर नजूमी बना सकते हैं। उनकी गिनती बने कब, तब जाकर वो हमें ये अधिकार देंगे कि हम जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट अब भी बचा है असेंबली को चुनने का, वो मिलेगा। और हमें दुख इस बात का है, हमारी पिटिशन्स दर्ज हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में। पॉलिटिकल पार्टीज ही नहीं बल्कि कई लोग जो हैं सीनियर लेवल के लोग हैं, राधा कुमार से लेकर काक साहब जो वाइस चीफ ऑफ ये चीफ रहे हैं, एडमिरल रहे हैं, शायद एडमिरल नहीं वो एयरफोर्स में रहे, तो बहरहाल उनकी भी एक पिटिशन दर्ज है वहाँ और भी लोगों की, लेकिन आज तक मौका नहीं मिला सुप्रीम कोर्ट को कि हमारी दरख्वास्त पर भी गौर किया जाए। ये जो लैंड इशू है, जब ये उन्होंने तरमीम की लैंड इस डेवलपमेंट एक्ट में, हमने उस वक्त समझ लिया CPIM ने, ये एक ख़तरनाक चीज़ है, गलत चीज़ है, ये उनके राइट्स पर अटैक है जम्मू Kashmir के लोगों का, ये किसान से जुड़ा हुआ मसला है और ये वो उस हिस्टोरिक प्रोसेस का नतीजा है जब जम्मू Kashmir ने इनिशिएटिव लिया था कि लैंड रिफॉर्म्स होने चाहिए। तो इस वजह से हमने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, पिटिशन पेश की। उसके बाद हमने एक और पिटिशन दर्ज की अर्ली हियरिंग की भी,
वो भी नहीं सुनी।
पता नहीं पार्लियामेंट भी बहस नहीं करती हमारे मामले पर और अदालत आलिया भी के सामने
यूसुफ <clears throat> मैं ये कहूँ कि ये जो सारी चीज़ें हैं,
नाउमीदी है हमें, नाउमीदी है हमें।
नहीं, आप हमेशा जो है दरअसल कल भी हम आपका भाषण सुन रहे थे तो आपने यही कहा कि एक दर्द है जो बांटा जाना चाहिए, है ना। लेकिन जब आप लोगों की बात नहीं सुनते, और Kashmir में तो खास तौर पे कहा है कि एक अलगाव की स्थिति है, क्या अलग अगर इलेक्शंस नहीं होते हैं तो अलगाव बढ़ेगा? आप
मैं एक चीज़ बताऊंगा, अलगाव होता क्या, जम्मू Kashmir के बारे में इतना झूठ फैलाया गया है पहले भी और आज भी, आज ज़्यादा ही। ये जम्मू Kashmir के लोग हैं, जब पार्टीशन में लाहौर में खून बह रहा था, नदियाँ अमृतसर में, पंजाब के और इलाकों में, बंगाल के उस पार इस पार, जम्मू में भी हज़ारों की तादाद में लोग मर गए। एक मिसाल मुझे दे दीजिए जहां कश्मीरी पंडित तब भी थे ना, एक भी वारदात हुई। I am talking about when partition took place. ये जो इलाका नज़दीक है हमें, उस पार का पंजाब और इस पार का पंजाब और जम्मू समेत, अरे लाशें गिर रही थी, लेकिन जम्मू Kashmir में किसी का बाल कुछ तकलीफ नहीं पहुंची माइनॉरिटीज़ को। ऐसा क्यों?
उस वक्त इंडियन आर्मी नहीं थी वहाँ, वो बाद में जब महाराजा ने एक्सेशन के इंस्ट्रूमेंट पर दस्तखत किया अक्टूबर में, तब जाकर आर्मी पहुंची वहाँ।
उससे पहले कश्मीरी लड़ रहा था,
इस वक्त कश्मीरी थाना अलग और पाकिस्तानी खुल्लम। अगर उस वक्त रेडर्स आए तो कश्मीरी मुसलमान नहीं जाता जम्मू Kashmir यहाँ मुल्क के रिश्ते के लिए सामने नहीं आता, तो क्या ऐसा होता? फौज भी नहीं थी। ये दिलों का रिश्ता था, वॉलंटरी रिश्ता था। पहल की Kashmir के मुसलमानों ने, Kashmir के लोगों ने, जम्मू के लोगों ने बाद में एक साथ। आप उसको धक्का दे रहे हैं। आप मीन्स सरकार। हमें गिला नहीं है जो हमारे शहरी हैं मुल्क के, उनको गलतफहमियां पैदा की गई है। मेरा चेहरा बिगाड़ कर उसको पेश किया जा रहा है, सच नहीं कहा गया, सच नहीं कहा जा रहा है Kashmir के लोगों के बारे में। हमारे पास कोई फैक्ट्री नहीं है आतंकवाद की, बारूद की कोई फैक्ट्री नहीं है Kashmir में। वहाँ मशीन गन बनाए नहीं जाते, वहाँ सेब बनते, बहुत मीठे होते, अखरोट बनते, ज़ाफ़रान बनता है, फूल बनते, ग्रेनेड नहीं बनते। या ऐसी सूरत हाल क्यों बन गई? इसलिए कि जो वादे किए गए थे उनको निभाया नहीं किया गया, पहले कमज़ोर किया गया पहले रिजीम्स में, और जब ये रिजीम आई तो इन्होंने इसकी बुनियाद को ही ख़त्म कर दिया, दरख्त को ही
काट दिया,
उलट कर दिया, काट दिया। उन्होंने कुछ टहनियाँ काटी थी, इन्होंने दरख्त की बुनियाद को ही
तो सर एक ना आखिरी सवाल है और बहुत संक्षिप्त में हम आपसे आंसर चाहेंगे। यूजुअली हम देखते हैं कि सरकारें आम तौर पर अपने जो पहले के जो आ, कानून है उसी के मुताबिक चलती हैं कि पहले ये कानून था उसके मुताबिक आगे हम बढ़ेंगे। ये जो पूरी एविक्शंस हो रही हैं इसमें तो ये सरकार ने साफ या एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ साफ कह दिया है कि जो पहले के जितने कानून थे जिसके तहत आपको ज़मीन मिली थी वो हम नहीं मानते, वो हम नहीं मानते।
वो सारे रिपील कर दिए। कहना नहीं, वो रिपील कर, वो इसलिए क्योंकि उन्होंने माना।
ये कैसे हो रहा है? बहुत संक्षिप्त में आप।
मैं यही कहूँगा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने हमें अधिकार दिया था। तीन सौ सत्तर के बारे में गलतफहमियाँ होती है। आज भी मेरी अपील है जो व्यूअर्स है, कि वो तीन सौ सत्तर डाउनलोड करें, पढ़ लें। ये कहा जाता है वो टेम्परेरी है, लिख ले, देख ले वो पहले कैसे आया कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन में और फिर उसके मद क्या है, क्लास थ्री क्या है उसका, कि President can remove it with the consent of the Constituent Assembly of Jammu and Kashmir, with the consent of Jammu and Kashmir Assembly. आज तो आपने कर्फ्यू नाफिज किया वहाँ, आपने तो टेलीफोन भी काट दिया, आपने इंटरनेट भी काट दिया, बीमार डॉक्टर के साथ बात कर लेता वो भी होने नहीं दिया। हम जानने की कोशिश कर लेते कि पार्लियामेंट में क्या हो रहा है वहाँ, वो भी साधन नहीं। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत में ऐसा हो, क्या आप नहीं समझते हैं कि ये इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा मुआजिज़ा है, मुआजिज़े से कम नहीं है? बड़ा इनाम मिलना चाहिए आज के सरकार को, अपने ही सिटीजन्स को जिन्होंने वॉलंटियरली रिश्ता जोड़ा था तब जब अभी हमारी फौज नहीं थी, वहाँ कोई दबाव नहीं था, आपने उस रिश्ते को ही नुकसान पहुंचाया। ये किसी और चीज़ को नहीं, खुश होंगे वो जो इस रिश्ते से नाराज़ थे। वो आज उन्होंने मेरे ख्याल में तालियां बजाई होगी कहाँ कहाँ, जब इस सरकार ने ये फैसला लिया जिससे दूरियां भी बढ़ी, जिससे दिल भी टूट गए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने मीटिंग बुलाई थी पॉलिटिकल पार्टीज़ की, बाद में सम अप किया और यही कहा था एक साथ मिलकर काम करना है ताकि दिल्ली की दूरियां कम हो, दिल की दूरियां कम हो। प्राइम मिनिस्टर साहब एक भी कदम बताइए तब से लेकर आज तक, छोटा बड़ा कदम जो सरकार ने उठाया होगा इन दूरियों को कम करने के लिए। एक इंच दूरी कम हुई हो हम तब भी खुश हैं, लेकिन आज हालत ये है दिल की दूरियों के बारे में दिल ही टूट गए।
शुक्रिया।
Thank you.